Hi guys, welcome back. I am Vivek Singhal from tradingwithvivek.com. और आज जैसे मार्केट में थोड़ी सी गिरावट हुई है तो एक क्वेश्चन बार बार माइंड में आता है कि market toh gayi, तो मतलब मार्केट तो यहाँ से नीचे चली गई, market crash हो गई, तीन दिन लगातार हो गए, European market was down, US market was down, रात को यूएस मार्केट डाउन थी, 700 पॉइंट्स डाउन थी और अब तो शायद यहाँ से market crash हो जाएगी। तो इन सब क्वेश्चंस का जो आंसर है वो कहाँ छिपा हुआ है और उनका आंसर है क्या? एक्चुअल में मैं अगर आपको वापस से रिमाइंड कराऊं तो इन सब क्वेश्चंस का आंसर सिर्फ एक जगह है कि मार्केट जब गिरती है तो सारे ही स्टॉक्स नहीं गिरते, इंडिविजुअल स्टॉक्स ऊपर भी जाते हैं, रुके भी रहते हैं और कुछ मार्केट से ज़्यादा स्पीड से नीचे जाते हैं और कुछ मार्केट के साथ नीचे जाते हैं लेकिन काफ़ी ऊपर भी जाते हैं। तो जब मार्केट में मीन्स जब मार्केट में ओवरऑल फॉल होता है उस टाइम पर अगर कुछ स्टॉक ऊपर भी जाते हैं तो market toh gayi से फर्क क्या पड़ता है? यहां पर market toh gayi ये सिर्फ उन लोगों को और उन ट्रेडर्स एंड इन्वेस्टर्स को ये चीज वरी करती है जिन्हें नहीं पता होता कि उन्होंने अगर कोई पर्टिकुलर स्टॉक परचेज किया है तो क्यों किया है। जब हमें यह पता होता है ना कि ये पर्टिकुलर स्टॉक हमने क्यों परचेज किया है तब डर नहीं लगता। जैसे बार-बार मैं एक चीज हमेशा समझाने की कोशिश करता हूं कि जब भी वीडियो देखो उस वीडियो में सिर्फ और सिर्फ टारगेट्स नहीं देखने चाहिए हमें, हमें यह नहीं देखना चाहिए कि कितने टाइम में कितना जा सकता है, हमें आ, उसके रीजंस भी समझने चाहिए, जो मैं हर एक वीडियो में समझाने की कोशिश करता हूं कंसिस्टेंटली लगातार कि आ, जब भी वीडियो देखें उसके नोट्स बनाएं, सारी वीडियोस देखें, नोट्स बनाएं। चैनल पे ऑलमोस्ट 300 वीडियोस के आसपास अवेलेबल हैं आज की डेट में। एक साल पूरा हो चुका है, 1.5 लाख सब्सक्राइबर्स की हमारी फैमिली है। तो यहां पर हमें करना क्या है, हमें सिर्फ ये करना है कि सिर्फ और सिर्फ प्राइसेस नहीं देखने हैं कि vivek भाई ने जो एजुकेशनल वीडियो बनाई है उसमें टारगेट्स क्या निकल कर आए हैं टेक्निकली, तो वो टारगेट्स एक्चुअल में सिर्फ और सिर्फ एक इलस्ट्रेशन पर्पस से होते हैं कि टेक्निकल्स ऐसे काम करते हैं, हमें इस तरीके से सारी चीजों को कंबाइन करके यहां पर चेक करना चाहिए। लेकिन जो अल्टीमेट पर्पस है, अल्टीमेट पर्पस सिर्फ आपको ये टारगेट्स बताना नहीं है, अल्टीमेट पर्पस है कि यहां पर आप सीखो, आप खुद से कर सको। जब तक आप खुद से नहीं करोगे ना तब तक अंदर से कॉन्फिडेंस नहीं रहेगा। जिस दिन आप खुद से करना शुरू कर दोगे तब अंदर से कॉन्फिडेंस आना शुरू हो जाएगा। इसका क्या सॉल्यूशन है? इसका सॉल्यूशन है कि एवरी डे, एवरी डे एक तो वीडियो जो आती है वो तो देखो ही, साथ में एक और वीडियो देखो जो आपने पहले नहीं देखी थी और चैनल पर अवेलेबल है। जब आप एक एक्स्ट्रा वीडियो एवरी डे देखना शुरू करोगे और उसके नोट्स बनाना शुरू करोगे तो आपको रीजंस पता चलेंगे कि अगर अतुल ऑटो परचेज किया है तो क्यों किया है, राजेश एक्सपोर्ट परचेज किया है तो क्यों किया है, और अगर एशियन ग्रेनाइटो परचेज किया है तो उसके रीजंस क्या हैं। जब हमें रीजंस पता चलते हैं ना और छोटी मोटी ऊपर नीचे घबराहट, मीन्स अगर प्राइसेस ऊपर नीचे होते हैं तो उसके साथ घबराहट नहीं होती, क्योंकि हमें पता होता है कि ये रीजंस है नीचे आने के। और मैं फ्यूचर एंड ऑप्शंस को भी इसीलिए मना करता हूं क्योंकि market toh gayi का सबसे बड़ा इंपैक्ट किसके ऊपर आता है?
जो लोग मार्केट में बुलिश होते हैं फ्यूचर एंड ऑप्शंस में। जैसे मैं एक आपको छोटा सा एग्जांपल देता हूं, यहां पर H D F C A M C के रिजल्ट्स भी अच्छे आए, उसने ऊपर भी जाना शुरू किया जब उसके रिजल्ट्स आए, लेकिन उसके बाद वहां से शार्प करेक्शन आया एकदम से और टॉप से जो उसने रिसेंट हाई बनाया वहां से विद इन थ्री फोर डेज वो टेन परसेंट डाउन चला गया। अब थ्री फोर डेज में टेन परसेंट डाउन, डाउन जाने का मतलब क्या है कि जिस बंदे ने ये वहां पर कॉल खरीदी हुई थी उसको उसके कॉल्स के सारे प्रीमियम खत्म हो गए, जिसने पुट बेची हुई थी आ, उसको भी वो भी माइनस में आ गया, और जिसने फ्यूचर खरीदा हुआ था उसको तो माइनस में है ही। साथ में एक और इंपैक्ट क्या हुआ कि ओवरऑल मार्केट डाउन आ गई। अब ओवरऑल मार्केट डाउन आने में थोड़ा सा प्रेशर क्योंकि इंडिविजुअल स्टॉक्स पे आ जाता है, खासतौर से उस स्टॉक पे जो बिना मार्केट के गिरे भी नीचे जा रहा हो, तो वहां पर सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होती है, वहां प्रॉब्लम यह होती है कि वहां डर लगने लगता है कि एक्सपायरी पास आने वाली है, एक्सपायरी तक अगर ये ऊपर नहीं गया तो यहां पर स्टॉप लॉस हिट करना पड़ेगा। और जो लोग स्टॉप लॉस लगातार हिट करते रहते हैं ना, खासतौर से लंबे लेवल तक, मींस बड़े स्केल पर, जो प्रोफेशनल्स नहीं होते, देखो जो स्टॉप लॉस वाली जो कहानी होती है ना, ये स्टॉप लॉस वाली कहानी सिर्फ और सिर्फ प्रोफेशनल्स को, इंस्टीट्यूशंस को और जो लार्ज स्केल पर काम करते हैं, फुल टाइम ट्रेडर्स हैं, उनको समझ में आती है, उन वो वही लोग इसको कर पाते हैं। बाकी जितने भी लोग होते हैं ना, वो मार्केट में एक दिन अगर गिरावट हो जाए तो डर लगने लगता है, और दो दिन अगर मार्केट गिर जाए तो market toh gayi ये समझ में आने लगता है। और अगर इंटरनेशनल मार्केट साथ में डाउन जाने लगे तो ये जाने ये लगने लगता है market toh gayi, अब तो ये वापस आएगी ही नहीं। market toh gayi का सिर्फ और सिर्फ एक ही सॉल्यूशन है, मार्केट को सीख के करो, बिना सीखे मार्केट को करने का कोई सिग्निफिकेंस नहीं है, कोई समझदारी नहीं है। जब हम इंडिविजुअल स्टॉक्स में थर्टी स्टॉक्स में पैसा लगाते हैं ना, ट्वेंटी फाइव स्टॉक्स में पैसा लगाते हैं, फोर परसेंट ईच में या फिर थ्री परसेंट ईच में लगाते हैं, तो थर्टी थ्री स्टॉक्स में पैसा लगाते हैं, वो भी थर्टी थ्री के थर्टी थ्री स्टॉक्स को समझ के, रीजन समझ के कि ये बिजनेसेस क्यों यहां से आगे जाएंगे, इस कंपनी के फाइनेंशियल्स क्यों इंप्रूव हो रहे हैं और क्यों और इंप्रूव होंगे, और टेक्निकल चार्ट पैटर्न्स यहां पर क्या कह रहा है कि ऑपरेटर्स ने कहां एक्युमुलेशन की है, क्या चार्ट पैटर्न है, उसके बेस पर हमने यहां पर ट्रेड लिया है। जब थर्टी थ्री स्टॉक्स आपके टोटल मींस कंप्लीट एनालिसिस के बाद, कंप्लीट स्टडी के बाद अगर हमारे पोर्टफोलियो में हो और मार्केट की वजह से अगर नीचे आ भी जाए तो कितना फर्क पड़ता है। उस केस में एक चीज आप नोट डाउन कर लो कि अगर टोटल मार्केट nifty अगर टेन परसेंट भी डाउन जाती है ना, तो भी हमारा पोर्टफोलियो टेन परसेंट डाउन जाता नहीं है, क्योंकि जैसे ही तीन दिन यहां पर nifty या सेंसेक्स नीचे जाती जाएगी, लगातार नीचे जाता जाएगा मार्केट, वैसे ही एक टाइम ऐसा आएगा तीन चार दिन के अंदर अंदर कि पोर्टफोलियो में कुछ स्टॉक्स नीचे गिरना बंद कर देंगे और वो इमीडिएटली ऊपर जाना शुरू कर देंगे, even though market has not started moving up once again. Why this is so happening and why this so happen, इसका सिंपल सा रीजन है, बड़ा सिंपल रीजन है कि जिन ऑपरेटर्स ने उन इंडिविजुअल स्टॉक्स को परचेज किया हुआ है ना, वो मार्केट के प्रेशर में आकर जो भारी मींस जो एकदम से सेल ऑफ आता है उसको आने देते हैं, लेकिन जैसे ही सस्ता होता है ना वो वापस से उसको बाय करना शुरू कर देते हैं। अगर वो बाय नहीं करेंगे तो उनके अगेंस्ट वहां पर जो रोबोटिक वे में काम होता है, जो एल्गोरिथम में काम होता है, जो जिसको एल्गो ट्रेडिंग कहते हैं, वो कंप्यूटर्स भी उनके अगेंस्ट आ जाएंगे, क्योंकि जहां पर एक पर्टिकुलर लेवल पर एल्गोज ने अपने स्टॉप लॉस लगाए होंगे वहां पर इतना बड़ा सेल ऑफ आ जाएगा, फिर वो ऑपरेटर भी उसको संभाल नहीं पाएगा। तो ऑपरेटर एक लेवल से नीचे अपने उस प्राइस को आने ही नहीं देगा, इवन दो मार्केट कंटिन्यूअसली नीचे जाती रहे। तो यहां पर इन सब चीजों को समझने के बाद ही तो हम इस चीज को लेकर श्योर होते हैं कि मार्केट में काम करके कब हमारा नुकसान नहीं होगा, नीचे जाती है तो क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे। यही चीजें मैं सारी वीडियोस में समझाने की कोशिश करता हूं। अभी भी इस वीडियो में मेरा एक ही मैसेज है, सीख कर करो, जितनी भी वीडियोस हैं सबको दोबारा देखो, सारे नोट्स बनाओ, अपने नोट्स फेयर करो, उनको रिवाइज करो। ये एक बिजनेस है। आप एक चीज समझो, एक कोई डॉक्टर बनता है ना तो छह साल की पढ़ाई के बाद बनता है, सात साल की पढ़ाई के बाद बनता है, उसके बाद भी सीनियर डॉक्टर के पास पहले असिस्टेंट बन के रहता है, उसके बाद में सर्जरी करना शुरू करता है। हमें क्या लगता है स्टॉक मार्केट में हम लोग बस बिना पढ़े बिना लिखे और बिना कुछ भी समझे सीधे मार्केट में आ जाएंगे और यहां से नोट छाप के निकल जाएंगे? इतना आसान नहीं है। इस स्टॉक इस स्टॉक मार्केट में जो ऑपरेटर होते हैं वो सबसे रिच लोग हैं, उनके पास सबसे अच्छी टेक्नोलॉजी है, उनके पास सबसे अच्छा टैलेंट हायर करके चलते हैं, वो सबसे अच्छी एक प्रोसीजर प्लानिंग और सिस्टमेटिक अप्रोच से वो काम करते हैं। तो यहां पर उनके साथ उनसे अगर जीतना है तो हमें भी उनके जितना शार्प ही बनना पड़ेगा, समझदारी लेनी पड़ेगी और फाइनली वैसे भी अल्टीमेटली उनसे जीतने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जो मार्केट में लूजर्स हैं ना, जिनको सकर्स कहते हैं, जो बुद्धू होते हैं, जो यहां पर बस अपनी मेहनत की कमाई को बिना सोचे समझे किसी के भी कहने से डाल देते हैं, यहां प्रॉब्लम उसमें होती है। यहां पर सीखो, समझो। अगर आपको कोई भी एडवाइस देता है ना कि ये ले ले, उससे दो चार रीजंस पूछ लेना कि भाई बिजनेस क्यों ग्रो करेगा, इसके फाइनेंशियल्स क्यों अच्छे हैं और इसका टेक्निकल क्या कहता है और क्यों कहता है। अगर इन तीनों के आंसर मिल जाए तो चीजें खरीदना, और अगर तीनों के आंसर्स नहीं मिले ना तो समझ लेना उसने भी किसी से पूछकर ही किया था। जैसे वो खुद फंसने की तैयारी कर रहा है ऐसे ही वो आपको भी अनफॉर्चुनेटली बिना मीन्स बिना किसी बैड इंटेंशन के आपको भी फंसाने की कोशिश कर रहा है। तो यहां पर फंसना नहीं है, ट्रैप में नहीं आना है, बुद्धू नहीं बनना है, यहां समझदारी से काम लेना है, सीख के करना है। अगर यहां पर वीडियो से सीखना है तो वीडियो से सीखो, सारी नॉलेज मैं शेयर करता हूं। वीडियो से नहीं सीखना है, आपने पर्सनलाइज क्लासेस में सीखना है तो मेरे बैचेस चलते होते हैं। आ, जो करंट में बैच अभी मेरा नया शुरू होने वाला है वो फ्राइडे को शुरू होने वाला है, ट्वेंटी थर्ड जुलाई को। अगर अगर उसमें एनरोल नहीं किया है तो एनरोल कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर दिया हुआ है, उसमें आप फोन कॉल भी कर सकते हैं, व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, ईमेल भी कर सकते हैं। वहां पर तो अप्रोच आप कर सकते हो, लेकिन वो आपकी चॉइस है, यहां से सीखना है वहां से सीखना है। लेकिन बिना सीखे करने का मतलब है अपनी कमाई हुई, अच्छे से मेहनत करके कमाई हुई पैसों को और सेव किए हुए पैसों को, जिनको बाकी आप फैमिली के ऊपर खर्च कर सकते थे, वहां खर्च करने के बदले आप मार्केट में डुबोने की तैयारी कर रहे हो, यहां पर खत्म करने की तैयारी कर रहे हो। उसके बाद निराशा ही मिलती है, फिर ऐसा लगने लगता है कि मार्केट तो एक सिर्फ जुआ है, ये गैम्बलिंग है, मार्केट गैम्बलिंग नहीं है, मार्केट एक बिजनेस है, बस इस बिजनेस को सीखने की जरूरत है। मैं एक चीज बता दूं आपको, मार्केट एक का पैसा छापने की मशीन है। इस पैसा छापने की मशीन को चलाना सीख लो, बिना चलाए सीखोगे ना तो हाथ पैर उसमें आके कटने की तैयारी कर मीन्स ये कहना गलत होता है, लेकिन अल्टीमेट रिजल्ट वही होता है। जो बिना सीखे करते हैं वो सिर्फ नुकसान ही करते हैं, सीख कर करते हैं तो वो पैसे कमाते हैं और इतना पैसा कमाते हैं कि जितना इतने सारे लोग नुकसान कर रहे होते हैं ना, वो सारा का सारा पैसा उन्हीं के पास जाता है। यहां पर बहुत पैसा है, सिर्फ समझदारी से काम करने की जरूरत है। market toh gayi, इस चीज में कुछ नहीं रखा, मार्केट कहीं नहीं गई। सेंसेक्स 100 पॉइंट से स्टार्ट हुआ था, अभी 50,000 से ऊपर है, 500 गुने से ज्यादा हो चुका है। कोई चीज अपने आप को इससे ज्यादा कैसे प्रूव करे यार कि एवरी नीचे जाने के बाद में फाइनली वो ऊपर आती है, एकदम ऊपर आती है, एकदम ऊपर आती है। क्योंकि जिन लोगों के हाथ में मार्केट को ऊपर या नीचे ले जाना होता है, उन लोगों का फायदा मार्केट के ऊपर रखने में होता है। तो मार्केट नीचे जा सकती है, नीचे रह नहीं सकती। इस चीज को हमेशा ध्यान रखना। कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक मजे करो यार। Thank you so much, have a nice day.